राजस्थान के विधानसभा चुनाव को लेकर congress पूरे एक्शन मोड में है, लिहाजा ऐसे में जयपुर से लेकर दिल्ली तक बैठकों का दौर जारी है। दिल्ली में राजस्थान congress के संगठनात्मक विस्तार को लेकर हुई बैठक के बाद अब एक अहम बैठक तीन जुलाई को होने जा रही है। राजस्थान congress को लेकर दिल्ली में होने वाली यह बैठक बेहद अहम है, क्योंकि इस बात के लिए राजस्थान congress के दिग्गज नेताओं को दिल्ली बुलाया गया है। congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और पूर्व अध्यक्ष rahulgandhi ने इस बैठक को बुलाया है, जिसमें राजस्थान में सचिन पायलट की भूमिका और उनके सियासी भविष्य पर बड़ा फैसला हो सकता है। इसके साथ ही congress चुनाव में किस रणनीति के साथ उतरेगी, इसका भी फैसला होना है। इस बैठक से पहले सालासर बालाजी में पूर्व विधायक और 2018 में विधायक पद के उम्मीदवार रह चुके नेताओं को एक और दो जुलाई को बुलाया गया था। यहाँ दो दिन का एक प्रशिक्षण शिविर होना था, जिसमें विधानसभा चुनाव की आगामी रणनीति को लेकर चर्चा होती, लेकिन अब इस प्रशिक्षण शिविर को रद्द कर दिया गया है। हालाँकि तीन जुलाई को दिल्ली में होने वाली अहम बैठक के बाद इस प्रशिक्षण शिविर की नई तारीख का ऐलान किया जाएगा। चर्चाएँ हैं कि सचिन पायलट को इलेक्शन कैंपेन कमेटी का अध्यक्ष बनाया जा सकता है, जो कि राजस्थान में होने वाले आगामी विधानसभा चुनाव की रूपरेखा तय करेगी। तो वहीं कई अन्य नेताओं को अहम ज़िम्मेदारी दी जाए चर्चाएँ हैं। गौरतलब है कि congress आलाकमान छत्तीसगढ़ के विवाद का निपटारा कर चुका है। congress आलाकमान ने टीएस सिंहदेव को छत्तीसगढ़ का उप मुख्यमंत्री बना दिया है। हाईकमान के फैसले का मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भी स्वागत किया है। अब माना जा रहा है कि राजस्थान में भी दोनों गुटों के बीच चल रहे विवाद का निपटारा तीन जुलाई को होने वाली बैठक में कर दिया जाएगा।